इस वीक में गाइस काफी सारे वन प्लस स्मार्टफोन के लिए Oxygen OS 15 based on Android 15 के बीटा और स्टेबल update है वो रोल आउट किए गए हैं, जिसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं। कौन से स्मार्टफोन के लिए तो update है वो रोल आउट कर दिया गया है और कौन कौन से ऐसे स्मार्टफोन है जिनके लिए update है वो आना बाकी है। सो वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। जैसे ऑफिशियल और बीटा update है वो इंडिया में रिलीज होगा तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। इन सभी update की गाइस जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ में पहले ही शेयर कर दी गई है वन प्लस के Telegram चैनल के अंदर, जहां पर ऑलमोस्ट 16,000 प्लस सब्सक्राइबर है वो पहले से ज्वाइन है, तो इसको ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सबसे पहला update है वन प्लस ट्वेल्व आर। इसके लिए फाइनली एक वीक पहले बीटा update आया था, लेकिन अभी ऑफिशियल update है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। update की टोटल साइज आपको मिलती है 3.61 जीबी। तो आपके फोन के लिए update है वो शो नहीं कर रहा है, तो एक दिन का वेट करना, कल की डेट के अंदर ये वाला update है वो सभी यूजर्स के लिए रोल आउट होना स्टार्ट हो जाएगा। सेकंड update है वन प्लस ट्वेल्व स्मार्टफोन के लिए। इसके लिए भी same one plus twelve R के जैसे एक वीक पहले बीटा update आया था और अभी यहाँ पर ऑफिशियल update है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और update की टोटल साइज है वो आपको अराउंड 6.5 जीबी के अप्रोक्स देखने को मिलती है और काफी सारे नए फीचर्स है ना वो यहाँ पर ऐड किए गए हैं। नेक्स्ट update है OnePlus Nord CE four Lite five G। तो गाइज ये सेकंड स्मार्टफोन बन जाता है नोर्ड लाइनअप के अंदर जिसके लिए OxygenOS 15 का update है वो इंडिया में रोल आउट किया गया है। 3.18 जीबी आपको update की टोटल साइज मिल जाती है और काफी सारे नए फीचर्स आ जाते हैं। तो ये बीटा update है, ऑफिशियल update है, उसको आने में अभी थोड़ा यहाँ पर टाइम लगेगा। अब जो नेक्स्ट update है वो है OnePlus Nord CE four smartphone के लिए। वो लाइट था और ये नॉर्मल CE फोर स्मार्टफोन है, इसके लिए भी फाइनली update है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और 3.25 जीबी आपको update की टोटल साइज मिल जाती है। तो ये बीटा update है, ऑफिशियल update है, उसको आने में अभी यहाँ पर 15 से 20 डेज का टाइम है वो लग सकता है। अभी यार वन प्लस का समझ में नहीं आ रहा है, OnePlus Nord CE four, OnePlus Nord CE four Lite दोनों स्मार्टफोन के लिए जबकि update आ चुका है, तो वन प्लस नोर्ड 4 के लिए update है वो पहले क्यों यहाँ पर रिलीज नहीं किया गया है, जबकि वन प्लस नोर्ड 4 है वो ज्यादा एक्सपेंसिव है इन दोनों फोन के कंपेरिजन में। तो ये बात थोड़ी अलग लगी है, बाकी काफी सारे वन प्लस के यूजर हैं उनका भी यही मानना है। तो गाइज ये रहा शेड्यूल, आप लोग देख सकते हो इन तीनों स्मार्टफोन के लिए update आ चुका है वन प्लस ट्वेल्व, ट्वेल्व आर और ट्वेल्व आर इम्पैक्ट एडिशन। बाकी जो one plus open, one plus pad two इनके लिए update आना बाकी है और उनसे भी पहले update है वो मिलना स्टार्ट हो चुका है वन प्लस नोर्ड सी ई फोर और C E four Lite five G। तो आने वाले एक से दो वीक के अंदर आपको update मिलेगा one plus eleven, one plus eleven R, one plus Nord four और वन प्लस पेड। तो हो सकता है इनके लिए update आपको दो वीक्स के अंदर मिल जाए। भले ही वन प्लस की तरफ से यहाँ पर दिसंबर मंथ है वो मेंशन किया है, लेकिन नवंबर मंथ के अंदर इनमें से कुछ स्मार्टफोन के लिए update है वो रिलीज कर दिया गया है। तो हो सकता है बाकी के जो स्मार्टफोन है ना जिनके लिए दिसंबर मंथ के अंदर update आना था उनके लिए आपको इसी नवंबर मंथ की एंडिंग से पहले update है वो मिल सकता है। बाकी इन सभी स्मार्टफोन के लिए तो अभी थोड़ा टाइम है update को आने में, बाकी शेड्यूल है वो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। मैंने फीचर्स के ऊपर वीडियो है ना वो यहाँ पर बना दी है, सो आप लोग हमारी इस वीडियो को वॉच कर लेना। वन प्लस ट्वेल्व आर के लिए update आया था तो मैंने वीडियो बना दी है, लिंक आपको जस्ट ऊपर दिखाई दे जाएगी। और वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वन प्लस का टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लेना। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।